हेलो दोस्तों, मुझे लगता है आप लोगों को अब जो है आर्ट वर्क कैसे डिजिटली पेंट कर सकते हैं हम एडोब photoshop में, आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। नहीं आया है तो आप एटलीस्ट कोशिश करिए कि मेरे नंबर ऑफ असाइनमेंट्स को बार बार ट्राई करते जाइए, डेफिनेटली आप बहुत अच्छे आर्ट वर्क डेवलप कर लेंगे। नाउ अभी हम क्या करते हैं, हम कुछ कलर ग्रेडिंग, कलर लुकअप्स देखते हैं, बट उससे पहले हमने जितने भी असाइनमेंट बनाए ना, इनको हम एक सिंगल फाइल के अंदर कंपाइल कर लेते हैं ताकि हमारा ओवरऑल सीन बड़ा अच्छा बन जाए। हम फाइल में जाएंगे, new पे क्लिक करेंगे और हम अगेन फिल्म एंड video में जाके 1920 बाय 1080 की एक ब्लैंक फाइल ले सकते हैं, या फिर हम फाइल में जा करके और हम ओपन करके ले आएंगे वो असाइनमेंट जो कि हमने पहले बनाए हुए हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे हमने ये डॉग की पेंटिंग बनाई है, हम इसी पेंटिंग में जो है बाउल रख करके और उसमें हम वाटर रख देंगे और यहीं पर हम एक और बाउल रखकर उसमें हम कुछ एप्पल प्लेस कर देंगे और ओवरऑल इस पर हम वर्क करना चाहेंगे। अगर मैं चाहता हूँ कि बाउल की इमेज यहाँ पे लाना चाहता हूँ तो मैं उसको किस तरीके से लाऊंगा देखता हूँ। मैं फाइल में गया, मैंने ओपन किया, ओपन करके ये जो बाउल है इसको क्लिक करके मैंने यहाँ से ओपन पे क्लिक कर दिया। सो ये बाउल आ गया। कोशिश करिए रेफरेंस इमेज को छोड़ के बाकी जितनी भी इमेज है बॉर्डर से लेकर के बाउल तक का, इनको सबको कंट्रोल जी से ग्रुप कर लीजिए और ग्रुप का नाम आप कर दीजिए BOWL bowl. Okay, अब अगर आपने मान लीजिए बाउल को ड्रैग करने की कोशिश करें तो ये ड्रैग नहीं होगा क्योंकि ये बता रहा है कि अंदर की सारी लेयर तो लॉक है। सो हमने बोला बाउल को एक्सपैंड किया और जितनी भी लेयर लॉक्ड है इन सबको हमने एक साथ सेलेक्ट करा और इनको सबको हमने अनलॉक कर लिया एक बार में। अनलॉक से फ़ायदा क्या मिलेगा कि हम जब चाहें इस पूरे आर्ट वर्क को मूव कर सकते हैं। अगर ये यहाँ पे मूव हो सकता है, सो कहने का मतलब है कि इसको ड्रैग करके अगर मैंने यहाँ ड्रैग कर दिया जो हमारा डॉग वाली इमेज है, सो ऑटोमेटिकली ये बाउल जो है वो हमारे इस आर्ट वर्क में से निकल के डॉग वाले आर्ट वर्क में चला गया। ना अभी हमें बाउल वाली PSD की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं, तो हम इसको बंद कर देंगे बिना सेव करें। और ये जो बाउल वाला ग्रुप हमारे पास आया इसको ड्रैग करके हम यहाँ रख लेंगे। नाउ अभी मुझे इसको छोटा करना है, कंट्रोल टी करके ट्रांसफॉर्म करिए और इसको हम छोटा कर देंगे तो बाउल हमारे लिए यहाँ पर रख जाएगा। इसी बाउल को अगर मैं ऑल्ट प्रेस करके एक और चाहूँ तो कॉपी निकाल सकता हूँ। ऑल्ट प्रेस करेंगे तो आपके पास में एक कॉपी और निकल आएगी बाउल की। इसको आप करीब रख सकते हैं, दूर रख सकते हैं, जहाँ चाहें वहाँ रख सकते हैं। अब इसका नाम है बाउल कॉपी। आप इसकी ड्रॉप डाउन लिस्ट में जाएंगे, इसको एक्सपैंड करेंगे और जो चीज़ आपको नहीं चाहिए उसको हटा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने बोला वाटर नहीं चाहिए तो वाटर को सिलेक्ट करिए और इसको आप डिलीट कर दीजिए। तो अब ये जो बाउल की कॉपी है, मान लीजिए मुझे इसका कलर चेंज करना तो मैं कैसे करूँगा। कलर चेंज करने के लिए हमने क्या काम करा, आप ग्रुप के अंदर जाएंगे, then आप बॉर्डर पे क्लिक करेंगे या बाउल पे क्लिक करेंगे तो आप इमेज में जाके एडजस्टमेंट में जाके और ह्यू सैचुरेशन की मदद से उस कलर को चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। सो मान लीजिए मैंने कलर को यहाँ से चेंज करके ब्लू कर लिया, मैंने वैल्यू याद रखी +140, ओके कर दिए। यही कलर मुझे बाउल 1 पे भी चाहिए और बॉर्डर पे भी चाहिए। तो अगेन आप इमेज में जाएंगे, एडजस्टमेंट में जाएंगे और आप ह्यू सैचुरेशन पे जाएंगे और अगेन आप यहाँ पे 140 कर देंगे। सो आपको एग्जैक्टली उसी रेंज का कलर फिर से मिल जाएगा।
और यही चीज़ आप बॉर्डर पे कर सकते हैं। बॉर्डर पे जाएंगे, image adjustment and hue saturation पे जाएंगे और इसके बाद में फिर से हमने 140 पे क्लिक करा तो ऑटोमेटिकली वो कलर चेंज हो गया। सो हमने पूरे के पूरे बाउल को बड़े अच्छे से कलर में चेंज कर लिया। अब अगर आपको याद है तो हमने फर्स्ट क्लास में एक एप्पल बनाया हुआ था यहाँ पर। अगेन हम एप्पल में क्या करेंगे, ये ग्रीन से लेकर के अनलॉक करेंगे, then Apple की कॉपी को हम अनलॉक करेंगे और एप्पल और उसका डार्क टॉप और उसका जो ग्रीन एरिया है, इन तीनों को लेकर के हमने अगेन एक ग्रुप कर लिया। उस ग्रुप का नाम कर दिया एप्पल, APPLE Apple. हमने शेडो को छोड़ दिया और हमने नीचे जो बैकग्राउंड इमेज है उनको छोड़ दिया। नाउ इस एप्पल की जो ऊपर आर्ट वर्क है या नाम है उसको ड्रैग करके नीचे ले आए और कॉर्नर से उसको बड़ा छोटा कर लिया कुछ इस तरीके से। और ये जो एप्पल हमको दिख रहा है इसको ड्रैग करके हमने अगेन हमारे जो डॉग वाली इमेज है उस पर रख दिया ऐसे करके। नाउ हमें इस एप्पल PSD की ज़रूरत नहीं, हम इसको बंद कर सकते हैं। इसको सेव करने को बोल रहे हैं, हमने बोला हमें कोई ज़रूरत नहीं सेव करने की। नाउ अभी हम देखेंगे तो हमारा बाउल कॉपी वाली जो ग्रुप है उसके अंदर एक एप्पल नाम से अलग से फोल्डर आ गया। सो हमने क्या करा, हमने कंट्रोल टी करके ट्रांसफॉर्म करा और हमने इस एप्पल को छोटा कर लिया कुछ इस तरीके से। हम चाहते हैं कि हम इस बाउल में एप्पल रखना चाहते हैं, लेकिन याद रखिए बाउल के ऊपर अगर स्पेकुलरिटी इस तरफ से है, ब्राइटनेस इधर से है और एप्पल में अपोजिट साइड है, तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। हमने इसको कंट्रोल टी करा, राइट क्लिक करके हमने कहा फ्लिप हॉरिजॉन्टल, तो अभी हमें लाइट का सोर्स सब तरफ एक जैसा मिल रहा है। हम इसको रोटेट करके जैसा चाहें वैसा प्लेस कर सकते हैं। Then मैं चाहता हूँ इसको ड्रैग करके मैं बाउल के अंदर रख दूँ, पर ये बाउल के अंदर नहीं जा रहा है। ये बिल्कुल जाएगा अगर मैं इसको ड्रैग करके बॉर्डर और बाउल वन के नीचे रख दूँ जहाँ पे वाटर रखा हुआ था, तो ऑटोमेटिकली ये अंदर चला गया इधर। Then उसके बाद में मैंने ऑल्ट प्रेस करा, एक और कॉपी ले ली, then एक और कॉपी ली तो एक और एप्पल मिल गया, लेकिन कंट्रोल टी से मैंने इसको रोटेट करके अपोजिट साइड ऐसा रख दिया और साइज उसका बड़ा छोटा कर दिया कुछ इस तरीके से। नाउ मुझे यहाँ पे 3 एप्पल रखे हुए मिल रहे हैं। मैं जिस एप्पल को चाहूँ उसको रैंडमली प्लेस करके अलग अलग शेप दे सकता हूँ। अब कंट्रोल प्लस करके मैं जूम करूँगा और जूम करने के बाद मैं बोलूँगा बॉर्डर मुझे फिर भी प्रॉब्लम दे रही है कि बॉर्डर अभी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर दिख रही है, तो मैं इसको नीचे भी नहीं रख सकता और ऊपर भी नहीं रख सकता। जहाँ जहाँ से बॉर्डर दिख रही है उसको मैं इरेज कर सकता हूँ। मैंने आपको किसी तरह से मास्किंग नहीं सिखाई है, वरना मास्किंग से हम उसको हटा सकते हैं, लेकिन अगर आपको मास्किंग नहीं आती है तो आप इरेजर में जाइए और जो एरिया आपको बॉल का नहीं चाहिए या बॉर्डर का नहीं चाहिए उतना आप बड़ी ईजिली यहाँ से इरेज कर सकते हैं। सो हमें एक ऐसा इल्यूजन मिलेगा कि हमारे जो एप्पल है वो बाउल के अंदर रखे हुए हैं। सो फाइनली ये हमारा ओवरऑल सीन बनके रेडी हो गया। हम ये आउटलाइन नहीं चाहते हैं जो हमारा डॉग है उसके लिए, तो डॉग स्केच को भी आप ऑफ कर सकते हैं। सो ओवरऑल हमें जो शेप मिलेगा बड़ा इंटरेस्टिंग शेप यहाँ पर ऐसा मिल सकता है। अब इस ओवरऑल के ऊपर कलर ग्रेडिंग करने के लिए सबसे ऊपर वाली लेयर सेलेक्ट करिए और आप ये जो लेयर विंडो है ना, इसी में आप नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको एक डार्क और लाइट कलर का सर्कल दिख रहा है। इस सर्कल पे क्लिक करिए और यहाँ पे एक बड़ा अच्छा ऑप्शन है जिसका नाम है कलर लुकअप। कलर लुकअप आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि 3D LUT files call करके आप डिफरेंट डिफरेंट कलर ग्रेडिंग या कलर शेड्स उस पर अप्लाई कर सकते हैं। किसी एक कलर ग्रेडिंग को अप्लाई करिए और फिर कीबोर्ड पे जो एरो कीज़ हैं अगर उनका इस्तेमाल करते हैं तो आप बड़े अच्छे अच्छे शेड्स यहाँ पर दे सकते हैं। अगर मुझे ये वाला शेड बड़ा अच्छा लग रहा है तो मैं इसी शेड को यहाँ पर फ्रीज़ कर सकता हूँ और उसके बाद में मैं चाहूँ तो और भी चेक करके देख सकता हूँ कौन सा पर्टिकुलर शेड मुझे बेहतर लग सकता है। तो that is called colour lookup, जिसके ज़रिए हम बड़े अच्छे कलर आउटपुट यहाँ पर रेडी कर सकते हैं। बस इतना करने के बाद में मैं चाहूँ तो इसको बंद कर सकता हूँ, तो मुझे बड़ा डार्क फ्लो मिल जाएगा यहाँ पर। अगर मान लीजिए मुझे कलर लुकअप अच्छा नहीं लग रहा तो आप इसको जब चाहें बंद कर सकते हैं, जब चाहें चालू कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ कलर लुकअप ही लगाएं, आप चाहें ना तो इसके ऊपर आप इस ब्लैक एंड वाइट सर्कल में से जो इफेक्ट चाहे वो इफेक्ट लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपको लगता है कि मुझे इस पर लगाना चाहिए एक्सपोजर, और एक्सपोजर अप्लाई करके ओवरऑल का एक्सपोजर आप कम करना चाहते हैं, गामा वैल्यू कम करना चाहते हैं और गामा वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं, तो आप अपने हिसाब से कलर शेड्स अप्लाई कर सकते हैं और इसको आप बंद कर देंगे तो ओवरऑल पूरी इमेज के ऊपर अप्लाई किया जा सकता है। सो इस तरीके से आप अपने आर्ट वर्क और शेड्स को रेडी कर सकते हैं। So I hope you understand the things और आप लोगों को समझ में आ गया कि हम कैसे काम कर सकते हैं इसमें और कितने अच्छे आर्ट वर्क यहाँ पे रेडी कर सकते हैं। So that's all for today और मुझे लगता है कि आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा इसमें। सो आप लोग भी अपने आर्ट वर्क ऐसे बनाइए, अपने पोर्टफोलियो अपने प्रोफाइल में रखिए, आप लोगों को बहुत अच्छा रिजल्ट और बहुत अच्छा अप्रिसिएशन इसमें मिलेगा। Thank you so much for today, thanks a lot, bye bye all.